नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप चने की खेती करते हो, चने की खेती में आपको Wilt जैसी समस्या आ रही है, फ्लावरिंग के लिए समस्या आ रही है, साइज बढ़ने में, फुटाव करने में समस्या आ रही है, तो आपको अलग अलग प्रकार के Combination का इस्तेमाल आपके चने के फसल में करना पड़ता है। तो उसमें भी आपका अगर Combination गलत हो गया तो आपका बहुत बड़ा नुकसान वहाँ पर हो जाता है, क्योंकि चने की खेती कुछ किसान दस एकड़ में करते हैं, कुछ बीस एकड़ में, कुछ किसान तो सौ सौ एकड़ में भी चने की खेती करते हैं। तो एक Combination कितना महत्वपूर्ण होता है कि अगर एक Combination के अंदर अगर आपका खर्चा बढ़ जाता है तो सौ एकड़ में वो मल्टीप्लाई भी उतनी ही तेज़ी से हो जाता है। तो रिजल्ट को बरकरार रखते हुए अगर आप उस Combination को सेट करोगे तो आपकी जो चने की फसल की जो भी समस्या है उसको भी आप अच्छी तरीके से सॉल्व करोगे तो आपका फायदे के साथ साथ पैसों की बचत भी हो जाएगी। तो आज के इस वीडियो में चने की खेती के अंदर लगने वाले कॉम्बिनेशंस के बारे में हम बताने वाले हैं, जिसके अंदर आपको Wilt, चने की फसल के अंदर जो Wilt आता है उसके लिए भी आपको मैनेजमेंट बताने वाले, उसी के साथ साथ फुटाव के लिए भी आपको आ, कुछ Combination बताने वाले। तो आज का ये वीडियो बहुत ही शानदार और बेहतरीन होने वाला है। इसके लिए एक वीडियो को एक लाइक तो बनता है और ज़्यादा देर ना करते हुए मैं हूं दिवराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो किसान भाइयों, पहले हम बात करेंगे Wilt के बारे में। चने के फसल के अंदर जो Wilt की समस्या आती है उसके बारे में बात करते हैं। तो भाई चने के फसल के अंदर जो Wilt आता है उसका जो फंगस लगता है वो जड़ों को लगता है और हम क्या करते हैं, स्प्रेइंग लेते बैठते हैं और उस स्प्रेइंग का ज़्यादातर कुछ केमिकल ऐसे इस्तेमाल किए जाते हैं जिसका सिर्फ जाइलेम एक्शन होता है, यानी कि वो दवाई सिर्फ ऊपर की तरफ जा सकती है, नई पत्तियों को प्रोटेक्शन देने में वो सक्षम होती है, लेकिन उसमें जाइलेम एक्शन यानी कि नीचे की तरफ जाने की क्षमता नहीं होती है एलियट को छोड़कर। तो एलियट छोड़कर जो भी दवाइयों का आप अगर Wilt के लिए स्प्रेइंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको और रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। तो भाई देखो, फंगस अगर जड़ में है तो आपका जो दवाई है वो जड़ों तक जाकर उसका कार्य होना चाहिए, लेकिन अगर उसमें जाइलेम एक्शन ही है, फ्लोएम एक्शन ही नहीं है, सिर्फ जाइलेम एक्शन है, ऊपर की तरफ ही जा सकता है, नीचे जा नहीं सकता है। अगर ऐसी दवाई का इस्तेमाल करोगे स्प्रेइंग के लिए तो वहाँ पर आपको दिक्कत आ सकता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर आपको स्प्रेइंग से Wilt की समस्या को कंट्रोल करना है तो आप एलिएट प्लस एंट्राकॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी चने के लिए फायदेमंद नहीं है। आप काबुली चने, सफ़ेद वाला जो चने का खेती करता है जो भी किसान, उसके लिए स्प्रे फायदेमंद है, लेकिन जो देसी चने की खेती करता है उसके लिए बिल्कुल भी ये फायदेमंद नहीं रहता है। तो देसी चने वालों के लिए हम क्या बना सकते हैं, या फिर काबुली चने में बजट में लाकर Wilt को कंट्रोल करने में ऐसा कौन सी वो चीज़ है जिससे Wilt की समस्या जगह पे रोक सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि जब आप चने के फसल में चने को खुला पानी देते हो तो उस खुले पानी के अंदर आप रोको का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप हरू का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर आप ताकत का इस्तेमाल कर सकते हो। रोको जिसके अंदर थायोपिनेट मिथिल आता है वो किसी भी कंपनी का लेते हो तो उसका drenching आपको चल जाएगा। रोको एक एकड़ के लिए एक किलो का आप इस्तेमाल drenching के लिए कर सकते हो, या फिर खुले पानी में नल लगाकर आप रोको का drenching अपने चने की फसल में भी कर सकते हो। तो दूसरा बात हारू है। हारू में टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर आता है, ये स्वाधीन के नाम से भी मिलता है, आप स्वाधीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये भी बहुत ही सस्ते में अच्छा वाला प्रोडक्ट है आपको Wilt को, Wilt की समस्या रोकने के लिए। ये जो हम drenching बता रहे हैं, ये खुले पानी में से नल लगाकर जो बातें बता रही है, ये आपको प्रिवेंटिव के तौर पर करनी है। रोग आने के बाद ये ज़्यादातर कार्य नहीं करते, कुछ प्रतिशत में ही यह इलाज हो जाता है। तो हारू की जगह आप स्वाधीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और रही बात आप और भी सस्ते में बढ़िया वाला जुगाड़ करना चाहते हो तो आप ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके हेक्साकोनाजोल प्लस कैप्टन आता है। तो हेक्साकोनाजोल प्लस कैप्टन ताकत का भी आप खुले पानी या फिर drenching करके आपकी चने की फसल को अच्छी तरीके से बचा सकते हो। यहाँ पे एक बात मैं आपको नोटिस करा देना चाहता हूँ कि भाई एलेट एंट्रोकॉल का अगर आप स्प्रेइंग करके Wilt की समस्या को रोक रहे हो तो वो सिर्फ और सिर्फ दस दिनों के लिए रोकता है। लेकिन अगर आप कोई फंजीसाइड का drenching या फिर खुले पानी में मिलाकर अगर आप कोई फंजीसाइड अपने ज़मीन के अंदर चने की फसल के अंदर देते हो तो वहाँ पे आपको लगभग तीस दिनों के लिए प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो समस्या आने से पहले अगर ये बजट में काम हो जाता है तो आपकी Wilt की समस्या बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो सकती है। अभी और फुटाव के लिए और बाकी चीज़ों के लिए Combination बाकी है, तो वीडियो अंत तक ध्यान से जरूर देखना। तो किसान भाइयों, अभी हम जानेंगे flowering के लिए और फुटाव के लिए, फ्लावर ड्रॉपिंग से रोकने के लिए, फुटाव अच्छे फुटाव लाने के लिए और आपका दाना अच्छे से भरने के लिए हमने यहाँ पे एक ही आपके लिए Combination बनाया, तो वो Combination ये रहा। तो हम लेने वाले शामिर, अदामा कंपनी का शामिर, जिसमें टेबुकोनाजोल प्लस कैप्टन आता है। जो शामिर लेने वाले हम 200 लीटर पानी के लिए 200 ml प्लस उसके साथ हम लेने वाले इल्लियो के लिए प्रोक्लेम, जिसमें इमामेक्टिन बेंजोएट आता है, वो लेने वाले हम 200 लीटर पानी के लिए 50 ग्राम। इसी के साथ साथ हम एसिटामाप्रिड टाटा मानिक के नाम से भी आता है या फिर और अन्य नाम से भी आता है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे और सस्ते दाम में मिलने वाली ये दवाई नियोनिकोटिन ग्रुप से बिलोंग करती है और अच्छा कार्य भी करती है। तो एसिटामाप्रिड हम लेंगे 200 लीटर पानी के लिए 100 ग्राम। इसी के साथ साथ हम लेने वाले नाइट्रोबेंजीन। नाइट्रोबेंजीन आप किसी और कंपनी का भी ले सकते हो, वो लेना है आपको 200 लीटर पानी के लिए 400 ml। इससे क्या, नाइट्रोबेंजीन से क्या होता है, फुटाव अच्छी तरीके से होकर आपके जो चने में ज़्यादा फूल भी लग सकते हैं, तो इसका आप इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। और इसी के साथ साथ जो ग्रीनरी बढ़ाने के लिए, आपके पत्तियों का हरा भरापन बढ़ाने के लिए हम इस पूरे Combination के अंदर लेने वाले चिलेटेड फेरस, सफ़ेद रंग का, पीले रंग का डुप्लीकेट मिलता है, ये भी अब बात आपको नोटिस करनी चाहिए। तो चिलेटेड फेरस आपको 200 लीटर पानी के लिए 200 ग्राम का छिड़काव के लिए इस पूरे Combination के अंदर इस्तेमाल करना है। यह पूरा Combination अगर flowering स्टेज में या फिर flowering स्टेज से पूर्व या फिर flowering स्टेज के बाद भी आप डालते हो तो आपको बहुत ही अच्छे और शानदार रिजल्ट मिल सकते हैं। अभी खास बात बाकी है, लेकिन खास बात से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो भाई कर दो, आपको इससे भी बहुत ही बढ़िया वाली जानकारी आगे भी मिलने वाली है। तो किसान भाइयों, आज की खास बात में मैं आपको चने की खेती से रिलेटेड दो चीज़ें ऐसी बताने वाला हूँ जो कि आपके चने की खेती के लिए बहुत ही अहम है। पहली बात यह है कि भाई दुकानदार कहते हैं कि भाई नाइट्रोबेंजीन बंद हो चुका है, जो कि उनको कंपनी वाले भी बताते हैं। तो भाई नाइट्रोबेंजीन बंद तो हुआ है, लेकिन वो बंद हुआ है वो चालीस प्रतिशत वाला। अभी भी मार्केट में नाइट्रोबेंजीन बीस प्रतिशत वाला मार्केट में मिल रहा है। अगर आपकी दुकान में नहीं मिल रहा है तो भाई किसी और अन्य जगह पे आप इंक्वायरी भी कर सकते हो, ऑनलाइन से भी मंगवा सकते हो। तो नाइट्रोबेंजीन बहुत ही सस्ते में अच्छा फुटाव करने वाली दवा है, आप उसका इस्तेमाल अगर कर चुके होंगे तो आपको ये बताने की भी ज़रूरत नहीं है। और दूसरी खास बात बताने से पहले हमारे ऑल इंडिया में विजिट सर्विसेज है, अगर आप लेना चाहते हो तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके हमारे विजिट सर्विसेज की इंक्वायरी के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। तो दूसरी खास बात क्या है कि भाई देखो, कुछ चने वाले किसान मेरे को कॉल करते हैं कि यार सर जी आ, हमने हमारे एरिया में क्या किया है कि भाई फंजीसाइड के साथ यूरिया डालने का एक ट्रेंड बनाया है, यानी कि हम उसका इस्तेमाल किसी भी फंजीसाइड का अगर हम यूरिया के साथ इस्तेमाल करते हैं तो हमें अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, ऐसा हमें बताया जाता है और हम इस्तेमाल भी कर रहे हैं। तो उससे हमारा फ़ायदा तो कुछ नहीं लेकिन नुकसान ही हो रहा है। तो जी हाँ भाई, अगर Wilt का फंगस लग चुका है और ऐसे में आप अगर फसल के अंदर नाइट्रोजन ज़्यादा बढ़ाओगे तो और भी ज़्यादा दिक्कत आपकी बढ़ने वाली। तो यहाँ पर आपको एक बात समझ लेनी चाहिए कि भाई Wilt का फंगस लगा है और तो ऐसे में आपको फंजीसाइड के साथ यूरिया का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, जिससे आपका नुकसान बिल्कुल भी रुक सकता है अगर आप यूरिया का इस्तेमाल आपके फंजीसाइड के साथ स्प्रेइंग के लिए चने की फसल के अंदर नहीं करते हो। तो अगर आपको नाइट्रोबेंजीन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस वाले वीडियो के ऊपर क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।